तो दोस्तों, अगर आप लोग अपना UPTET का सर्टिफिकेट अंक पत्र जो है डाइट से प्राप्त करने के लिए जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अगर आप ये वीडियो नहीं देखेंगे और कुछ पॉइंट्स अगर आप मिस कर कर ले जाएंगे तो आपको सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा और आपको खाली हाथ डाइट से वापस आना पड़ेगा दोस्तों। तो नीचे दी गई बातें हैं, आप अगर उसको ध्यान में रखेंगे और वो उस चीज़ को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपको आपके अंकपत्र मिल जाएंगे जो आपने टेट 2021 में क्वालिफाई किया था वो वाला। ठीक, तो चलिए वीडियो देख लेते हैं एक बार फिर से और डिस्कस कर लेते हैं कि आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहले आपको टेट एडमिट कार्ड की फ़ोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए और टेट एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ोटोकॉपी, और ये इसी सीरियल क्रम में आपको सजा करके भी लेकर जाना है, मतलब इसी सीरियल क्रम में इसे लेकर जाना है। उसके बाद आपके पास होना चाहिए हाई स्कूल मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी, इंटर मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी भी आपके पास होनी चाहिए, ग्रेजुएशन मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए, बीटीसी यानी डीएलएड आपने जो किया था उसमें सभी सेमेस्टर्स, ध्यान दीजिए यहाँ पर सभी सेमेस्टर 1 2 3 4 जितने भी सेमेस्टर हैं आपके वो आपको ले जाना है, और आपको साथ में डिप्लोमा भी मिला होगा वो भी आपको ले जाना है फोटोकॉपी। और ध्यान देना है इसी सीरियल क्रम में आपको सजा के लेकर जाना है। अगर आपने जाति लगाया है, जाति प्रमाण पत्र या फिर निवास प्रमाण पत्र भी लेकर जाना है आपको। एक फ़ोटो, ध्यान दीजिए यहाँ पर एक फ़ोटो पासपोर्ट साइज का आपका होना चाहिए, ये नहीं कि बड़ा सा लेकर जाइए, पासपोर्ट साइज का फ़ोटो होना चाहिए। और आधार कार्ड सभी का फ़ोटो एक एक कॉपी करके लेकर जाना है। इसके बाद आपको मार्कशीट, आपको ध्यान दीजिए उसी ज़िले के डाइट में मिलेगी जिस ज़िले में आपने परीक्षा दी होगी, और आपका होम डिस्ट्रिक्ट चाहे जो भी हो उससे मतलब नहीं है। ये वाले क्वेश्चंस जो है काफ़ी लोगों ने किया था कि हमको सर किस डाइट पे जाना है, तो इसका आंसर ये है कि आपने जिस ज़िले में एग्ज़ाम दिया था उसी ज़िले में आपको मार्कशीट मिलेगी। आपका होम डिस्ट्रिक्ट चाहे कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है, जहां पर आपने एग्ज़ाम दिया था जिस ज़िले में वहीं पर आपको जाना है उसी के डाइट पर, और वहीं पर आपको मार्कशीट मिलेगी। तो ध्यान दीजिए, मैं एक बार फिर से इसको दिखा देता हूं आपको। नीचे दिए गए सभी डॉक्यूमेंट्स, सभी डॉक्यूमेंट्स इसी क्रम में सजा के लेकर जाना है, नहीं तो वहाँ पे फिर से कहेंगे कि अपने डॉक्यूमेंट्स जो है इस सीरियल क्रम में सजा कर लाइए। तो ये सारा आपको चीज़ ध्यान देना है, और इसके साथ साथ ओरिजिनल भी लेकर जाना है, क्योंकि वो लोग देखेंगे। फोटोकॉपी तो किसी के पास भी हो सकता है आपका, ओरिजिनल ले जाना है। और इस पर आपको जो फोटोकॉपी ले जाएंगे उस पर आपका सिग्नेचर भी होना चाहिए दोस्त। अगर सिग्नेचर नहीं है तो वो लौटा देंगे, बोलेंगे जाओ इसको स्वप्रमाणित करके लेकर आओ।
ओरिजिनल भी आपके पास होना चाहिए और इन सब का पूरा दो सेट फोटोकॉपी भी होना चाहिए और उस पर आपका क्या होना चाहिए, सिग्नेचर। क्लियर है? आशा करता हूँ आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। और अब आप अपने जब डाइट में जाएंगे, जिस दिन आपका अंकपत्र मिलेगा तो उस दिन आप खाली हाथ वापस नहीं आएंगे और एक टेट क्वालिफि-, क्वालिफाइड आप अपने साथ अंकपत्र ले आएंगे। और यहाँ पर एक क्वेश्चन और है कि इसकी वैलिडिटी, तो इसकी दोस्त वैलिडिटी, वैलिडिटी जो है आपकी लाइफ टाइम है, लाइफ टाइम इसकी वैलिडिटी है। पहले जो है स्टार्टिंग में चार साल था, फिर पाँच साल था, फिर इसको लाइफ टाइम कर दिया गया है। क्लियर है? और ध्यान दीजिए, ये वाला क्वेश्चन जो है बहुत लोगों ने पूछा था कि आपको किस डाइट में जाना चाहिए, अपने होम डिस्ट्रिक्ट वाले डाइट में या फिर ज़िले के डाइट में जहां पर आपने एग्ज़ाम दिया था। तो जिसमें आपने एग्ज़ाम दिया था, आपकी परीक्षा जिस ज़िले में हुई थी उसी ज़िले में आपको, उसी ज़िले के डाइट में आपका अंकपत्र मिलेगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you and take care and all the best. Thank you.